हाई दोस्तों आप सर्वीका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आज के इस तूटोरेल में देखेंगे हम लोग कैसे इस तरह के फोटो एडिट किये जाते हैं तो दोस्तों मिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं सबसे पहले आपको उपने फोन में पीस टैस अपिलिकेशन को उपन करना है उसके वाद आपको ब्लैंड डॉक्मेंट ले लेना है लेयर ऑप्शन में जाकर आपको एक बैक्ग्राउंट सा अलग कर लेना है अपने इस फ और एड कर लेना है बैक्ग्राउंट को एड करने के बाद आप उसे जिसाइस कर दीजिए अपने प्रोजेक्ट के अनुशार और ओके पर किल्क करतीजिए इसके बाद एफेक्स में जाएंगे गाजियन ब्लर ओके और फिर लेयर अप्शन में जाकर फोटो लेयर बज में मॉडल को एड करेंगे और इसका बैक्ग्राउंड रेस करना होगा दुस्तों अभी मैंने पहले रेस कर रखा है ताकि जादा टेम वेस्ट ना हो तो इसे एड कर लिया मैंने और इसे बैक्ग्राउंड के नुशार अजी साइज करने के बाद ओके फिर क्लिक कर लेंगे अब लेयर आप्शन में जाके फोटो लेयर अब इसके हाथ में एक एपल देना है हमें तो वह एपल सेलेक्ट करके इसे अड़ कर लेंगे और इसे साइज करेंगे मॉडल के हाथ में लगना चाहिए इस तरह से और फिर ओके कर लेंगे रेजर टूल में जाकर हम लोग रेजर सेलेक्ट कर लेंगे और इसकी साइज जो है कम करेंगे तोरी और थोड़ा सा हलका सा रेजर कर लेंगे दोनों साइट से ताकि लगे वह हाथ में है एपल इसके बाद ब्रेश की आपैसिटी चेंज करेंगे और साइज भी और यहां पर थोड़ा साइज कर लेंगे ताकि लगना चाहिए कि एपल हाथ में है उसके बाद एड लेयर अप्शन में जाएंगे फोटो लेयर और जो कैट का माउथ है वह हम एड करेंगे अपलको दात लगाने है तो यह दातों वाली लेयर सेलेक्ट कर लिए मैंने क्विक सेलेक्शन टूल से मैं इसकी सेलेक्शन बनाने हो ला हूँ कम्प्रेट्ली सेलेक्शन बना लेनी है इसकी दातों की और दोस्तों थोरा सा इसका इसकिन का पार्ट भी आना चाहिए ताकि हम इसे बाद में हलका हलका सा एरेज करके मर्च कर सके एपल वाले लेयर के साथ अब उपर से रिफाइंड आप्शन में जाएंगे रिफाइंड एजिस यहां से हम लोग एजिस जो है रिफाइंड करेंगे अब दोस्तों मैं तूल में जाकर एक्सट्रेक कर लेंगे और डी सेलेक्ट उसके बाद हम लोग इसे रिसाइज करेंगे जो दी साइज करके एपल के उपर रखेंगे इसे और ओके कर देंगे इसके बाद अब हम लोग रिजर ले लेंगे और जो यह दातों वाली लेयर है उसे सेलेक्ट कर लेंगे जैसे हलका हलका सा एरेज करते रहेंगे एरेजर की ओपेसिटी आपको कम रखनी है इस बात का आपको ध्यान रहे है इसके बाद एपल वाले लेयर को सेलेक्ट करेंगे और इसमें आपको पैसिटी फुल्ड रखनी है और ब्रेश की जो साइज है तो सेम रखेंगे और एरेज कर दीजिए यह वाले पास्ट को स्रिफ इतना ही एपल एरेज करना है हमें जितना के दातों वाली लेयर का माउथ ओपन है अब माउथ को सेलेक्ट कर लेंगे थोड़ असा यहां पर जो छूड़ गया है हमारा उसे ओपसेटी कम करके एरेज कर लेंगे यह वाले पोशन में और इसके बाद अब दोस्तों हमें एक खाया हुआ एपल एड़ करना है यह एपल मैंने एड़ कर लिया है इसे भी साइस करेंगे और रोके कर देंगे आपको एक सेलेक्शन टूबी की मदद से हम लोग इस पी सेलेक्शन बनाएंगे स्रिफ इस वाइड पोशन की सेलेक्शन बनानी है उसके बाद द्यूद विफाइन में जाके इसके एड़िस को जो है वह विफाइन करना है और उक्के कर देना है उसके बाद पिंक टूल में जाके एक्स्ट्रेक कर लेना है और उसके बाद डी सेलेक्ट और उसके बाद अब रिसाइज करेंगे इस मुशिन को और मॉडल के उपर रखेंगे अब कर देंगे अब मॉडल वाली लेयर को सेलेक्ट कर लेंगे और एरेजर में जाके थोरा साल का सब जो मॉडल का पार्ड है उसे एरेज कर देंगे इसके बाद एपल वाली लेयर को सेलेक्ट कर लेंगे जो खाया हुआ एपल है वाइट लेयर जो है और इसको द्रॉप शेडो में जाकर इसको एंगल है शेडू का वो जीरो पर रखेंगे और इसके बाद कलर जो है कलरा हम द्रॉपर की मदद से इस शेड का जो सबसे डार्क पोशन है उसे सलेक्ट करेंगे और जो blur का जो ratio है उसे 0 रखेंगे और ok कर देंगे अब brush option में जाकर effects वाला brush है उसे select कर लेंगे effects वाला brush जो है ये वाला हा और जो effect है हम लोग डोलडे जो burn रखेंगे इसमें जो इसका percentage है हम लोग तो इसे minus 86 के करीब रखेंगे और ok कर देंगे अब जो white potion है उसके उपर ही draw करेंगे हम लोग brush की size बढ़ा देंगे और draw कर देंगे यहांपर हलका हलका सा दोस्तों देखेंगे तो इसमें जहूर आपको effect देखेंगा तोड़ा अलग ही effect देखेंगा तो दोस्तों आपकी पिच्चा आज मुस्ट्र एड़ी है और इसे save कर देंगे अब आगे काम जो हम लाइट रूम में करेंगे हरका सा जो color correction है बस वही करना है हमें उसके लाइट रूम ओपिंग करेंगे और जो है पिक्चर हम उसे एड़ कर लेंगे यहां पर डिवाइस में जाकर अब project को open करेंगे हम लोग उसके बाद colors में जाना है लाइट कास में कुछ ज्यादा काम नहीं है colors में जाकर temperature जो है उसे माइनेस आठ दस के करीब रखेंगे और जो saturation है उसे 9 के करीब रखेंगे इसके बाद effects में जाना है उसमें clarity को 12 तक रखेंगे और देश को रखेंगे साथ विंटेज माइनस 13 के करीब रखेंगे और इसके बाद जाएंगे details वाले option में उसमें sharpening को जो है plus 8 के करीब रखेंगे और रोकेद देंगे तो यह आपकी पहले की picture और अभी की पीच्चर दोनों picture आपकी ready है अब सेयव कर लिजए picture को अज़ोस्तो अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिये चैनल को सब्सक्राइब किजिए और वीडियो को लाइक किजिए और देखते हैं ये मज़ेदार वीडियोज ठेंक्यू दोस्तो